नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं good news versus Dabangg 3 day 11 box office collections की। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे इन दोनों फिल्मों का 11वें दिन का box office collection और साथ ही साथ बताएंगे 11वें दिन इन दोनों में से कौन सी फिल्म ने की ज्यादा कमाई, कौन सी फिल्म ने मारी बाजी। मगर दोस्तों उससे पहले अगर आप Akshay Kumar और Salman Khan के फैन हैं, इन्हें पसंद करते हैं, इनकी फिल्मों को पसंद करते हैं, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, ताकि आपको फिल्म और इंटरटेनमेंट से जुड़ी सभी जानकारियां मिलती रहे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं Dabangg 3 मूवी की। दोस्तों Dabangg 3 एक एक्शन कॉमेडी फिल्म है जिसके डायरेक्टर है प्रभुदेवा और इसके प्रोड्यूसर है Salman Khan, अरबाज खान और निखिल द्विवेदी। और दोस्तों इस फिल्म की कहानी को खुद Salman Khan ने लिखा है और इसकी स्टार कास्ट में आपको मुख्य किरदारों में नजर आए हैं Salman Khan, सोनाक्षी सिन्हा, किच्चा सुदीप, Saiee manjrekar, अरबाज खान और माही गिल जैसे एक्टर्स। और दोस्तों इस फिल्म को क्रिटिक्स और ऑडियंस दोनों के ही मिक्स रिव्यूज मिले हैं। और दोस्तों इस फिल्म का बजट है लगभग 90 करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, 90 करोड़। और इसे 4 भाषाओं में रिलीज किया गया था, हिंदी, तमिल, तेलुगु और कन्नड़। और इसे रिलीज किया गया था इंडिया में लगभग 4300 स्क्रीन्स पर, ओवरसीज में लगभग 1200 स्क्रीन्स पर, यानी कि वर्ल्ड वाइड टोटल 5500 स्क्रीन्स पर। और दोस्तों आपको बता दें कि Dabangg 3 मूवी हिट हो चुकी है और यह बहुत ही जल्द सुपरहिट भी हो जाएगी। और दोस्तों अगर बात करें इसके 11वें दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की, तो दोस्तों आपको बता दें इसने अपने 11वें दिन इंडिया नेट पर कमाए थे लगभग 2 करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, 2 करोड़ रुपए। और आइए दोस्तों अब बात करते हैं Good Newwz मूवी की। दोस्तों Good Newwz एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जिसका डायरेक्टर है राज मेहता और इसे प्रोड्यूस किया है हिरू यश जौहर, अरुणा भाटिया, करण जौहर, अपूर्वा मेहता और शशांक खेतान ने। और इसकी स्टार कास्ट में आपको मुख्य किरदारों में नजर आए हैं सुपरस्टार Akshay Kumar, KareenaKapoor खान, दिलजीत दोसांझ और कियारा आडवाणी जैसे एक्टर्स। और दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म की कहानी बहुत अच्छी है, इस फिल्म का प्लॉट बहुत अच्छा है, इस फिल्म की कहानी को क्रिटिक्स और ऑडियंस दोनों ने ही बहुत पसंद किया है। और दोस्तों इस फिल्म की कहानी हमको एंटरटेन के साथ साथ एक अच्छा मैसेज भी देती है। और अगर बात करें इस फिल्म के लिए रिव्यूज की, तो दोस्तों आपको बता दें इस फिल्म को क्रिटिक्स और ऑडियंस दोनों के ही बहुत अच्छे रिव्यूज मिले हैं और ऑडियंस का बहुत ही शानदार रिस्पॉन्स मिला है। और इसका बजट है लगभग 60 करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, 60 करोड़ रुपए। और दोस्तों इसे इंडिया में लगभग 3100 स्क्रीन्स पर, ओवरसीज में लगभग 700 स्क्रीन्स पर, यानी कि वर्ल्ड वाइड टोटल 3800 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया था। और दोस्तों अगर बात करें इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की, तो दोस्तों आपको बता दें इसने अपने 10वें दिन यानी कि कल धमाकेदार कमाई की और कमाए लगभग 13 करोड़ 50 लाख रुपए। और ये अपने 11वें दिन यानी कि आज इंडिया नेट पर कमा सकती है लगभग 6 करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, 11वें दिन यानी कि आज इंडिया नेट पर लगभग 6 करोड़ रुपए।
और दोस्तों अगर बात करें 11वें दिन इन दोनों में से कौन सी फिल्म ने की ज्यादा कमाई, कौन सी फिल्म ने मारी बाजी, तो दोस्तों आपको बता दें कि 11वें दिन Good Newwz मूवी ने की ज्यादा कमाई, Good Newwz मूवी ने मारी बाजी। दोस्तों अगर आपने दोनों फिल्में देखी है तो आपको इन दोनों में से कौन सी फिल्म ज्यादा अच्छी लगी, Good Newwz या Dabangg 3? कौन है आपका फेवरेट सुपरस्टार, Salman Khan या Akshay Kumar? हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक और शेयर जरूर करें।